नमस्ते, मैं हूं Dr.Ankita Apte-Prabhu और आप देख रहे हो आपका अपना चैनल Prabhuved 2020। आज हम बात करने वाले हैं fati adiya, जिसे आप cracked heels ऐसा भी जानते हो या जिसे मराठी में कहते हैं पायांना पडणाऱ्या भेगा। जैसे ही ठंडी का मौसम शुरू हो जाता है, हम सभी को फटी एड़ियों की तकलीफ़ सताने लगती है और कुछ लोगों को तो साल के 12 महीने fati adiya और ना ही सिर्फ एड़ी लेकिन पैर में, पूरे पैर में फटने की तकलीफ़ सताती है। और ये तकलीफ़ इतनी ज़्यादा होती है कि उसमें तेज़ खुजली, बहुत ज़्यादा दर्द और कई कबार उसमें से खून भी निकलता है। तो उन सारे लोगों के लिए आज मैं ऐसे 5 टिप्स लेकर आई हूँ जिससे आपकी ये फटी एड़ियों की तकलीफ़ दूर हो जाएगी। चलिए तो देखते हैं वो 5 टिप्स कौन से हैं। टिप नंबर 1, ये आपके घर में ghee तो होता ही है, चाहे वो गाय का ghee हो, भैंस का ghee हो या वनस्पति ghee जिसे आप आम भाषा में डालडा कहते हो। अगर आप ghee का इस्तेमाल आपके इन फटी एड़ियों पर या पैरों में जो फटने की तकलीफ़ होती है उसमें अगर आप उसका इस्तेमाल करते हो तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको दिखाई देते हैं। अब ये ghee कैसे लगाना है, तो पैरों को अच्छी पानी से धो लीजिए, फिर उसे पोंछ लीजिएगा और फिर उस पर ghee अप्लाई करना है। वनस्पति ghee यानी कि डालडा या गाय का ghee या भैंस का ghee, जो भी ghee आपके पास अवेलेबल है उसे आप अप्लाई कर दीजिएगा। यह हुआ tip number 1। Tip number 2, इसमें आपको ghee की जगह tel, यानी आपके घर में सरसों का tel है, तिल का tel है, या खाने में आप जो भी सनफ्लावर oil यूज़ करते हो या ग्राउंडनट oil यूज़ करते हो या नारियल का tel, जो भी tel अवेलेबल है उसे अगर आप पैरों में लगाते हो जहाँ पे आपको फटी एरिया है, क्रैक्स है, तो वहाँ पे अगर आप इसको अप्लाई करते हो तो उससे भी बहुत जल्दी आपको राहत मिल जाएगी। लगाना कैसे है, सेम प्रोसीजर, पैर को अच्छे पानी से धो लीजिए, फिर उसे पोंछ लीजिए और फिर tel को अप्लाई कीजिए। अब tel को तो अप्लाई करोगे या ghee अप्लाई करोगे, लेकिन कई बार आप ऐसा देखते हो कि आपको cracked heels होते हैं तो आप रात में सोने के पहले ये ghee या tel लगाने का ट्राई करोगे तो आपको बेडशीट्स ख़राब होने के चांसेस है। तो उसके लिए भी एक छोटी टिप है कि अगर आपको tel लगाना है या ghee लगाना है तो ghee या tel अप्लाई करने के 5 मिनट बाद आप अगर उसके ऊपर सॉक्स पहन के सोते हो तो बेडशीट्स भी ख़राब नहीं होंगे और tel या ghee पैर पे बना रहेगा। ठीक है, तो ये हुई पहले 2 टिप।
अब आप कहोगे ये तो तेल घी हम सबको पता है, लेकिन आप सभी ने ट्राई नहीं किया है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको इसके रिजल्ट्स कैसे मिले ये मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। ये था आ, ये दो टिप जिनको सिर्फ ठंडी शुरू होने के बाद जो फटी एड़ियाँ होती है उनके लिए है, लेकिन जिनको साल के बारह महीने पैर में फटने की तकलीफ़ है, दर्द है, खुजली है और खून भी आने की तकलीफ़ है, उनके लिए सिर्फ ये दो टिप काम नहीं करेगी। तो उनके लिए है तीसरी टिप। अगर आप सभी को पता है कोकम जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं उसका सीड होता है और उस सीड से oil एक्सट्रैक्ट किया जाता है जिसे kokum tel कहा जाता है। जी हाँ, अगर आप कोकम तेल का इस्तेमाल आपके फटी एड़ियों पर करते हो तो उसके भी रिजल्ट बहुत अच्छे से मिलते हैं। ये कोकम तेल ऐसे दिखता है, चौंक गए, तेल है तो सॉलिड फॉर्म में कैसे, लेकिन ये कोकम तेल ऐसे सॉलिड फॉर्म में अवेलेबल होता है, कोई भी आयुर्वेदिक मेडिकल शॉप में ये आपको मिल जाएगा। आ, ये दो टाइप का है। आ, ये जो कोकम तेल आप देख रहे हो जो थोड़ा सा ऑफ वाइट कलर का है जिसमें थोड़ा ब्लैकिश स्पॉट है, ये मशीन से एक्सट्रैक्ट किया गया है। और ये जो दूसरा कोकम तेल आप देख रहे हो ये भी कोकम तेल ही है, लेकिन ये मैनुअल है, मैन्युअली सीड से निकाला गया है। अगर आप इस कोकम तेल को ऐसे ही रब करके आपके फटी एड़ियों पर या पैर में जो क्रैक्स है उन पर अप्लाई करते हो तो उसके भी बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं और बहुत कम समय में। तो अगर अभी तक आपने इसे ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और उसके रिजल्ट्स कैसे मिले मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलिए। आगे जाने से पहले मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो या पहली बार चैनल देख रहे हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे कृपया सब्सक्राइब करें और हमें मोटिवेट कीजिए। ये वीडियो देखते रहिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर देना वीडियो ख़त्म होने के बाद, और अगर अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक भी कर सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं tip number four. Tip number four आप सुनकर थोड़े से शॉक हो जाओगे। गैरिक, जिसे हम आयुर्वेद में गैरिक कहते हैं और आम भाषा में इसे geru कहा जाता है। जी हाँ, ये गैरिक का चूर्ण है। ये गैरिक क्या है? दिवाली में हम सब रंगोली बनाते हैं और रंगोली बनाने से पहले नीचे हम geru लगाते हैं, तो वो जो geru है उसी का ये चूर्ण है जिसे हम गैरिक चूर्ण कहते हैं। ये भी आयुर्वेदिक मेडिकल शॉप में आपको आसानी से मिल जाएगा। इस गैरिक का इस्तेमाल करना है वनस्पति घी यानी डालडा के साथ। अब इसका प्रपोर्शन थोड़ा सा अलग है, एक चम्मच अगर आप गैरिक का चूर्ण लेते हो, उसमें दस चम्मच डालडा या वनस्पति घी को मिलाना है और उसे इस्तेमाल करना है। अगर आप उस डालडे को थोड़ा सा गर्म करके मेल्ट करके लेते हो, मतलब 10 चम्मच वनस्पति घी थोड़ा सा गर्म करने के बाद जब मेल्ट हो जाएगा तो उसमें ये एक चम्मच गैरिक का चूर्ण मिलाना है और उसे अच्छे से ठंडा होने तक मिक्स करना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो उसे अच्छे से क्रीम कंसिस्टेंसी आ जाएगी। फिर इस गैरिक के क्रीम को जो वनस्पति घी के साथ बना है उसे आप अपनी फटी एड़ियों पर या पैरों में जो क्रैक्स है उन पर लगा लगा सकते हो। जिनको पैरों में फटने के बाद खून आने की तकलीफ़ होती है उनके लिए खास करके ये टिप बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो अगर आपको पैर में फटने के बाद उसमें से खून आ रहा है, जलन हो रही है, दर्द है, तो उसमें ये गैरिक का चूर्ण ज़रूर इस्तेमाल कर कीजिए। ये थी tip number four. Tip number five, शतधौत घृत। ये एक आयुर्वेदिक मेडिकल फार्मूला है जो आयुर्वेदिक मेडिकल शॉप में अवेलेबल होता है। इसमें प्रोसीजर बहुत लंबे समय वाली है लेकिन इजी है। आपको घी को पानी से धो लेना है, वो भी कितने बार, सौ बार। जब आप सौ बार इस घी को धो लोगे तो घी की कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी क्रीम जैसी और बहुत वाइट कलर का आपको घी मिलेगा। इसे बनाने के लिए बहुत टाइम लगता है, तो आपको अगर इतना टाइम नहीं है तो आप इसे नज़दीकी मेडिकल आयुर्वेदिक मेडिकल शॉप से भी खरीद सकते हो। इस शतधौत घृत को भी अगर आप आपके फटी एड़ियों पर लगाते हो तो ये सिर्फ घृत के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा गुण आपको दिखाएगा। तो अगर आपको पैर में क्रैक्स है तो उसमें शतधौत घृत बहुत अच्छे से रिजल्ट दिखाता है। और ना ही सिर्फ फटी एड़ियों पर, हर्पिस जोस्टर नाम की एक बीमारी है जिसे हम मराठी में नागिन कहते हैं। ऐसी व्याधि में आप सभी को पता होगा बहुत ज़्यादा जलन होती है, दर्द होता है, उसमें भी ये शतधौत घृत बहुत अच्छे से काम करता है। इस नागिन यानी हर्पिस जोस्टर के ऊपर मेरे पिताजी वैद्य नरहर प्रभु जी, उन्होंने एक वीडियो बनाया है, उसके लिंक मैं आई बटन में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ, उसे आप ज़रूर देखिए तो आपको पता चलेगा शतधौत घृत कैसे उस व्याधि में भी काम करता है। तो ये थी मेरे पांच टिप, लेकिन रुकिए, वीडियो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ और दो टिप मैं आपको देना चाहती हूँ। तो उसमें से पहली टिप है, इन पांच चीज़ों के अलावा अगर आप हरड़ इस वनस्पति को जानते हो तो जो हरड़ का चूर्ण है वो भी आपको आयुर्वेदिक मेडिकल शॉप में मिल जाएगा। तो अगर एक चम्मच हरड़ का चूर्ण, उसमें दो चम्मच घी, कोई भी घी, वनस्पति घी, गाय का घी, भैंस का घी, अगर आप उसमें मिलाओगे और उस लेप को अगर आप आपके फटी एड़ियों पर या क्रैक फुट पर लगाते हो तो उससे भी आपको फटी एड़ियों से जल्द ही छुटकारा मिल जाएगा। और और एक टिप मैं आपको देना चाहती हूँ, खासकर उन लोगों के लिए जिनको साल भर फ़टी एड़ियों की तकलीफ़ सताते रहती है। जी हाँ, उनके लिए एक ऐसी टिप जिससे आपको जो तकलीफ़ है वो तो दूर हो ही जाएगी, लेकिन उसका रिकरेंस यानी फिर से होने के चांसेस भी नहीं रहेंगे। और वो टिप है अभ्यंग। अभ्यंग यानी शरीर को तेल लगाना, शरीर को तेल से मसाज करना। इस अभ्यंग के ऊपर उसके गुण क्या है, उसके फ़ायदे क्या है, किसको करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, डिटेल वीडियो हमने बनाया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ या आई बटन में दे देती हूँ, ठीक है। वो वीडियो आप ज़रूर देखिए। अगर आपको आपके आ, साल भर होने वाले cracked heels से छुटकारा चाहिए तो अभ्यंग का इस्तेमाल आज से, अभी से शुरू कर दीजिएगा। तो ये थी पाँच प्लस दो टिप। तो ये पूरा वीडियो आपको कैसे लगा ये कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। वीडियो पूरा देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद।